हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आपका यूट्यूब चैनल E-Learning With Durgesh में। आज हम लोग पढ़ेंगे पर्यावरण को एनसीईआरटी पैटर्न पे। तो आज जो हम लोग पढ़ने जा रहे हैं mohit tezzas सर के नोट्स पे है और उन्होंने आपको पढ़ाने के लिए इसे तैयार किया गया है ताकि आप तक पहुंच जाए, तो उनके लिखे हुए और आप तक पहुंचाना है। तो चलिए शुरू करते हैं। और आज के टॉपिक, आज हम लोग जो पढ़ने जा रहे हैं वो है राज्यों का परिचय। किसका परिचय? राज्यों का परिचय। तो भारत में राज्यों का परिचय किसके आधार पर? एनसीईआरटी के आधार पर हम लोग पढ़ेंगे। किसके आधार पर? एनसीईआरटी के आधार पर पढ़ने जा रहे हैं। जैसे इस वीडियो में जुड़ेगा, सबसे पहला काम, इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो अपने लाइक करिएगा और अपने अभी तक इस वीडियो को शेयर नहीं किया सबसे पहले शेयर कर दीजिएगा। गुजरात की बात करें, अगर मैप में देखें तो गुजरात हमें यहाँ पर इस तरह दिखता है। और आ, अभी मैं गुजरात में हूँ। मैंने ये गांधीनगर, गांधीधाम नगर देखा जो कच्छ जिले का नगर है। यहाँ पे देखिए कच्छ जिला है। अब मैं वलसाड स्टेशन पर पहुँच चुका हूँ। यहाँ पर खाने वाली चीज़ जैसे बटाटा बड़ा, पूरी साग, ढोकला, नींबू वाले चावल, मिठाई बिक रहे थे। तो यहाँ पे कहीं ना कहीं गुजरात से आ, मिलने वाले प्रमुख खाद्य पदार्थों के साथ साथ यहाँ पे वहाँ के लोगों द्वारा जो मुख्य व्यंजन है उसको भी यहाँ प्रदर्शित किया गया है। अब आगे बढ़ते हैं। गुजरात में एक बात और याद रखिएगा, यहाँ पे कच्छ का रण, यहाँ पे कच्छ जिला है और इसे कहते हैं कच्छ की खाड़ी, और ये खंभात की खाड़ी है, ये जानते रहिएगा, ठीक है। ये कच्छ की खाड़ी है, ये खंभात की खाड़ी है और यहाँ पे कच्छ का रण है। और गुजरात में एक सिंह, जैसे कि आपने यहाँ पे एक बात और जानते होंगे कि यहाँ पे शेर गिरी का वन है, ठीक है, जो शेर के लिए काफ़ी बड़ा प्रसिद्ध है। और यहाँ पे जंगली गधा अभ्यारण्य भी है गुजरात में। चलिए आगे देखते हैं, महाराष्ट्र की बात करते हैं। इसके ठीक नीचे आएंगे तो यहाँ पे हमें आपको महाराष्ट्र मिलता है। यहाँ पे ऐसे कुछ महाराष्ट्र है। महाराष्ट्र में अब मैं गुजरात से निकलकर महाराष्ट्र प्रवेश कर चुका हूँ। यहाँ मराठी बोली जाती है। मैंने यहाँ गोरेगांव और बाजार गांव वर्धा शहर देखा। विक्टोरिया टर्मिनल स्टेशन मुंबई में है। मुंबई दिल्ली से, मुंबई जो दिल्ली से 1400 किलोमीटर दूर है। और कफ परेड मुंबई में है। अब यहाँ पे जानते रहेगा जो महाराष्ट्र की राजधानी मुंबई है। और यहाँ पे छोटा सा प्रश्न बनता है कि किस द्वीप पर है, तो द्वीप का नाम भी यहाँ पे पूछा जा सकता है किस द्वीप पर है। बस, तो यहाँ से इससे ज़्यादा कुछ क्वेश्चन आपके नहीं पूछा जाएगा। अगर आप इतना पढ़ रहे हैं तो बहुत है। आगे बढ़ते हैं कि एनसीईआरटी को पढ़ना है, एनसीईआरटी इस बारे में नहीं जाना। अगर आपने अभी तक वीडियो को शेयर नहीं किया तो सबसे पहले लाइक और शेयर कर लीजिए, लोगों को तो पहुंचा दीजिए। हमारा और आपका सबसे पहला उद्देश्य लोगों तक वीडियो को पहुंचाना, ठीक है। और ये हम लोग लाइव पढ़ रहे हैं, क्लास पूरी तरह से लाइव है, ठीक है। अब आते हैं गोवा की बात करते हैं। छोटा सा पिद्दी से यहाँ पे गोवा है। अब मैं गोवा प्रदेश पहुँच चुका हूँ। मैंने यहाँ पे मझगांव, मडगांव देखा। यहाँ चारों तरफ हरियाली मैदान है।
लाल मिट्टी में उगे हुए छोटे छोटे पौधे हैं, बहुत सुंदर लग रही थी। गोवा में कोंकणी भाषा बोली जाती है। और ये समुद्र तट की बात करें तो समुद्र तट में अरब सागर को स्पर्श करती है गुजरात, महा, यहाँ पे देखिए गुजरात है, महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटका, केरल। ये सबसे ज़्यादा लंबी सीमा रेखा समुद्र तट की गुजरात बनाती है, सबसे छोटी गोवा बनाती है। उनकी सीमा किसको? अरब सागर को स्पर्श करती है। इसे भी स्पर्श करती है किसको? अरब सागर को स्पर्श करती है। यह बात आप जानते रहेगा, भली बात है, क्योंकि यहाँ से परीक्षा में प्रश्न आपके सीधे सीधे पूछे गए हैं, पूछे जाएंगे भी आगे भी। ठीक है, तो अभी तक आप लोगों ने नहीं शेयर किया तो सबसे पहले आप लोग शेयर कर लीजिएगा फटाफट, क्योंकि शेयर करना आपके लिए बहुत ही ज़रूरी है ताकि लोगों तक जो भी हम लोग पढ़ाएं, पढ़ें पढ़ाएं वो लोगों तक पहुंचनी चाहिए। लोगों तक तभी पहुंचेंगी जब आप इसे पूरी तरह से लोगों तक पहुंचाएंगे, शेयर करेंगे। ठीक है, चलिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका कि आपने इस वीडियो को शेयर किया। अब कर्नाटक में आते हैं। देखिए सबसे पहले आप लोग ऑनलाइन क्लास के लिए अगर जुड़ना चाहते हैं नोट्स के लिए तो 6306344367। जब ये क्लास पूरी तरह से खत्म हो जाएगी, जिसकी पीडीएफ हमारे टेलीग्राम पे मिलेगी, जहाँ पे आपको durgeshsir सर्च करना होगा। क्या सर्च करना होगा? durgeshsir टेलीग्राम पे बिना स्पेस के E-Learning With Durgesh पे उपलब्ध होगी। फेसबुक पेज E-Learning With Durgesh पे ये नोट्स उपलब्ध होगी। mohit सर के पेज पर भी जो पीडीएफ इसकी या यह उपलब्ध होगी। अगर आप क्लास खत्म होने के बाद चाहते हैं, जैसे पूरी क्लास खत्म होगी आपको इसकी पीडीएफ मिल जाएगी फेसबुक पेज पर mohit सर के और E-Learning With Durgesh के, और टेलीग्राम पे जरूर जाइएगा। टेलीग्राम पे सभी क्लास की नोटिफिकेशन पीडीएफ आराम से आपको मिल जाएगी और डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक भी है। अब देखेंगे कर्नाटक, मैं कर्नाटक में हूँ, यहाँ पे कन्नड़ बोली जाती है। कर्नाटक होलगुंडी गांव में भीमा संघ बच्चों की पंचायत है। अब भीमा संघ का संबंध किससे, कमेंट करके सभी लोग बताएंगे कि भीमा संघ का संबंध किससे है। केरल, अब आते हैं केरल की बात करते हैं, इसके नीचे केरल है। अब मैं केरल पहुंच चुका हूं। मैंने यहाँ पे उदीपी स्टेशन से गर्मा गर्म इडली वड़ा खरीदा। यहाँ के लोग सफ़ेद क्रीम रंग की धोती पहनते हैं। केरल में मलयालम भाषा बोली जाती है, जो उल्टा सीधा एक समान आता है। अमूमा नानी को कहते हैं, विलियम्मा माँ की बहन मौसी को कहते हैं। इस तरह हम लोगों ने यहाँ के बारे में देख लिया। पांच राज्य के बारे में हम लोगों ने पढ़ लिया, गुजरात, महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटका, केरल। इन्हें पश्चिमी घाट कहते हैं। यहाँ से पश्चिमी घाट बना हुआ है। ठीक है, क्या बना हुआ है? पश्चिमी घाट है। तो आगे बढ़ते हैं, थोड़ा थोड़ा करके इनके बारे में जानेंगे और आगे पढ़ेंगे, क्योंकि परीक्षा में देखिए यहाँ से प्रश्न आते हैं, इसलिए आपको ये पढ़ना जरूरी है। अब देखिए यहाँ पे थोड़ी चीज़ आपको पढ़ने के लिए मिल गई, जो तमिलनाडु के पड़ोसी राज्य। देखिए अगर हम यहाँ पे पड़ोसी राज्य के बारे में बात करें, देखिए मैं दक्षिण भारत को अगर मैं यहाँ पे ऐसे बना दिया तो यहाँ पे तमिलनाडु की बात करें, देखिए तमिलनाडु जब यहाँ पे है, ये यहाँ पे तमिलनाडु है, तो यहाँ पे केरला हो गया, यहाँ पे कर्नाटक हो गया, यहाँ पे आपका आंध्र प्रदेश हो गया। तो ये तमिलनाडु के पड़ोसी है। केरल देखा जाए तो यहाँ पर अगर केरल है, यहाँ पे उसके सामने क्या है, तमिलनाडु है। फिर ऊपर जाएंगे तो क्या है, कर्नाटक है, और यहाँ पे पुदुचेरी भी है। तो हो गया केरल का। फिर गुजरात का पड़ोसी राज्य देखा जाए तो गुजरात यहाँ पे है, तो गुजरात के सामने आएंगे तो पूर्व में मध्य प्रदेश, उत्तर में राजस्थान, नीचे महाराष्ट्र, दादरा नगर हवेली, तो मध्य प्रदेश के ये पड़ोसी राज्य केंद्र शासित प्रदेश हो गए। इसके विषय में आप लोग अच्छी तरह से और जानते रहिएगा। एक बार मैप इसका अध्ययन कर दीजिएगा, वैसे हम ऑनलाइन क्लास में आपको इतना बता देंगे। ठीक है, क्लास खत्म होने के बाद पीडीएफ हम आपको उपलब्ध करा देंगे जो टेलीग्राम पे मिलेगा। फटाफट इसको शेयर कर दीजिए। पहला काम आप लोग इसको शेयर करिए। जो लोग इस वीडियो को लाइव देख रहे हैं फटाफट पहले शेयर करें। शेयर हो गया, शेयर शेयर करिए आप लोग। पहले काम लाइक कर रहे हैं ना करें, शेयर जरूर करें। देखिए लाइक शेयर करने वाले को बहुत बहुत धन्यवाद और भगवान करो जल्दी से आगे बढ़ते रहें। यहाँ पे थोड़ा सा चीज़ें हम लोग को पढ़ने को देखने को मिलेंगी। कह रहा है कि असम, अगर हम असम की बात करें यहाँ पे तो असम में बहुत बारिश होती है। बारिश की वजह से यहाँ से ज़मीन से 10-12 फीट के ऊंचे पर बांस के खंभे पर घर बनाए जाते हैं। 10 से 12 फीट और कहीं मीटर देता है 3 से 3.5 मीटर, मतलब 3 से 4 मीटर के बीच। बांस गरीबों का टिम टिम्बर कहते हैं। मेलन गांव असम में है। यहाँ पे बिहू नृत्य प्रसिद्ध है। बिहू पहले दिन शाम को उरुका कहते हैं। भेला घर बनाया जाता है जो बांस पर बनाया जाता है और एक सेट के रूप में होता है, इस तरह से इसे बना हुआ है। ऊंचाई बनाने कई कारण है, ताकि वर्षा हो तो उसका जब जल स्तर बढ़े तो डूबने ना पाए घर और कीड़े मकोड़े जो हैं वो घरों तक ना घुसने पाए, इसलिए लकड़ी के घर बनाए जाते हैं, ऊंचाई पर बनाए जाते हैं। ठीक है, ये आप जानते रहिएगा। अब आगे जो हम लोग पढ़ने जा रहे हो लेह लद्दाख के बारे में, और इसकी पीडीएफ आपको टेलीग्राम पे मिलेगी, मैंने पहले बता दिया। durgeshsir सर्च करके E-Learning With Durgesh पे देख सकते हैं। और साथ ही साथ ऑनलाइन क्लास नोट्स के लिए 6306344367 पर व्हाट्सएप करके ऑनलाइन क्लास संबंधी जानकारी भी ले सकते हैं। लेह लद्दाख यह पीडीएफ आपको पूरी तरह से फ्री है, मोहित सर के पेज पे भी मिल जाएगी और E-Learning With Durgesh के भी फेसबुक पेज और टेलीग्राम पे उपलब्ध होगी। लेह लद्दाख बहुत ही कम बारिश होती है। जे लद्दाख है कि वहाँ पे कम बारिश होती है। कारण क्या होती है? क्योंकि ये वृष्टि छाया क्षेत्र पर, जैसे यहाँ पे अगर पर्वतें हैं तो ये है लेह लद्दाख, इधर की बारिश होती है तब भी नहीं हो पाता, इधर से होती है तो यह क्षेत्र क्या होता है? वृष्टि छाया क्षेत्र कहलाता है। लेह लद्दाख में बहुत कम बारिश होती है। यहाँ घरों की निचली मंजिल में खिड़की नहीं होती, जो निचली मंजिल होती है वहाँ पे खिड़की नहीं होती। निचली मंजिल में जानवर को रखते हैं। दो मंजिला मकान होता है तो फर्स्ट मंजिल में खिड़की नहीं होती, उसमें जानवरों को रखा जाता है। किसको रखा जाता है? जानवरों को। छत बनाने के लिए पेड़ के मोटे तने का प्रयोग करते हैं। छतें समतल होती है। छतें जो होती है क्या होती है? पूरी तरह समतल होती है। समतल होने का मतलब क्या होता है? यहाँ पे जब फसलों को काट कर लाते हैं तो धूप में सूखने के लिए रख देते हैं, उस पर मिट्टी और यहाँ के घर के घर के जो पत्थरों को काट कर एक के ऊपर एक रखे जाते हैं, उस पर मिट्टी और चूने की पुताई की जाती है। देखिए दो बातें जानते रहिएगा, खासकर आपको परीक्षा में आसान कर देगा। कहीं का भी जो घर होगा दो बातों पर निर्भर करता है। पहला वहाँ की प्राकृतिक संसाधन, दूसरा प्राकृतिक पर्यावरण। इन दोनों पे ही घर सभी प्रभावित होते हैं।
यहाँ पे बांस अधिक मिलता है इसलिए बांस के घर असम में, और बारिश ज़्यादा होती है इसलिए ऊंचाई पर। यहाँ लेह लद्दाख में क्या होता है, दो मंजिला घर, पहले मंजिले में जानवर, दूसरे मंजिले में स्वयं, पहले मंजिले में खिड़की नहीं होना, और तने का छत बनाना, और ताकि समतल बनाए रखना, क्योंकि यहाँ पे बारिश तो हो नहीं रही ज़्यादा, और पत्थर बना क्योंकि वहाँ पत्थर है वहाँ पे, तो वही बनाया जाएगा। उस पर मिट्टी और चूने से पुताई करना, ये बातें आप लोग थोड़ा सा जानते रहिएगा। यहाँ पर 500 मीटर की ऊंचाई पर एक सुनसान पथरीला मैदानी इलाका जिसे चामथांग कहते हैं। यहाँ पर चांगमा घुमंतु लोग रहते हैं जो एक खास तरह की बकरियां पालते हैं, जिनके बालों को दुनिया मशहूर पश्मीना ऊन प्राप्त करते हैं, जिसे हम पश्मीना शाल कहते हैं। चांगपा अपने सामान घोड़े याक लाद कर उन्हें टेंटों को रोबे रेबो, उनके टेंट जो होते हैं उन्हें रेबो कहते हैं। रेबो के पास भेड़ बकरियां की जगह जहाँ रखी जाती है उसे लेखा कहते हैं। रुकिए, इसको और हम साफ साफ आपको दिखा देते हैं। आपने अभी तक शेयर नहीं किया तो शेयर कर दीजिएगा ताकि लोगों तक ये पहुंच जाए। सभी लोग पहले काम तो इसे शेयर जरूर करिएगा। देखिए यहाँ पे हमें देखा कि एक पश्मीना छह स्वेटरों के बराबर गर्म करता। सीधा एनसीईआरटी है, पूरा एनसीईआरटी एक बार पढ़ लेंगे तो आपको चैन से कोई रोक ही नहीं सकता। माने यहाँ से आपके परीक्षा में हूबहू कम से कम 20 से प्लस प्लस लाएंगे। अगर आपने दोनों नोट्स हमारी E-Learning With Durgesh की, mohit tezzas सर की नोट्स अगर आपने पूरी पढ़ी है तो इससे ज़्यादा ही आपके प्रश्न सहयोगों से कम हो ही नहीं सकते। पश्मीना साल छः स्वेटर के बराबर गर्म होता है। एक पश्मीना साल को बनाने में ढाई सौ घंटे लगते हैं, ये याद रखिएगा। सिकोटोपुल गांव लद्दाख में है। लद्दाख में माँ को आमाले, पिता को आपाले कहते हैं। यहाँ स्वागत को झूले झूले कहते हैं, स्वागतम को झूले झूले कहते हैं। यहाँ का तापमान जीरो डिग्री सेल्सियस से लेकर चार डिग्री सेल्सियस चला जाता है। चांगथांग का मतलब ऐसी जगह जहाँ बहुत कम लोग रहते हैं। तो मुझे उम्मीद करते हैं सारा टॉपिक आपको समझ में आ गया। अगर आ गया तो इस वीडियो को शेयर जरूर करिएगा, जरूर से जरूर करिएगा। और सिक्स थ्री जीरो सिक्स थ्री पे आ, ये नंबर जो है इस पर व्हाट्सएप कर सकते हैं। Six three zero six three double four three six seven पर व्हाट्सएप करके आप online class, notes, वीडियो लेक्चर इन सभी की विधिवत जानकारी ले सकते हैं। अब जैसे कुछ चीज़ें आपको यहाँ से और पढ़नी है बिहार के बारे में। मधुबनी नामक एक जिला है, यहाँ पे त्योहारों के मौके पर घर की दीवारों के आंगनों में चित्र बनाए जाते हैं। मधुबनी पेंटिंग यहाँ के लिए बहुत ही प्रसिद्ध है बिहार की, जो सीटेट बहुत पूछता है। सीटेट के लिए तो भैया रामबाण है पूरा, अगर हूबहू प्रश्न यहाँ से आते हैं।
और दूसरा, पिसे हुए चावल के घोल से रंग मिलाकर बनाए जाते हैं। ये रंग बनाने के लिए हल्दी, फूल, पेड़ों आदि के रंगों का प्रयोग किया जाता है। बोचाहा गांव बिहार के मुजफ्फरनगर जिले से है और लीची प्रसिद्ध है बिहार में सबसे ज़्यादा होने के लिए। तो यहाँ से बहुत ही महत्वपूर्ण आपके परीक्षा में प्रश्न आते हैं। क्लास खत्म होने के बाद इसकी जो पीडीएफ है वो आपको जल्द ही उपलब्ध करा देंगे, टेलीग्राम पे उपलब्ध हो जाएगी। और durgeshsir सर्च करके E-Learning With Durgesh पर आप जुड़े रहिएगा। साथ ही साथ जी हाँ, कोई दिक्कत हो, कोई समस्या पूछेगा आप पूछ सकते हैं, बेहिचक पूछ सकते हैं, ठीक है। स्क्रीनशॉट भी कर सकते हैं आप, आपके लिए तो बढ़िया है, स्क्रीनशॉट भी कर लीजिए, ठीक है। अब थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं, हाँ यहाँ से थोड़ा सा और आगे पढ़ेंगे। अब आंध्र प्रदेश के बारे में थोड़ा सा पढ़ते हैं। देखिए टेलीग्राम पे durgeshsir से जरूर जुड़िएगा सभी लोग, क्योंकि वहाँ पे सभी क्लास के नोटिफिकेशन, वीडियो, पीडीएफ नोट सभी चीज़ें वहीं पे मिल रही हैं। आंध्र प्रदेश के पोचमपल्ली जिले में मुख्तार गांव में अधिकतर परिवार बुनकर हैं। बुनाई जो होती है उसे पोचमपल्ली के नाम से जानते हैं। पोचमपल्ली साड़ी दुनिया भर में प्रसिद्ध है। आंध्र प्रदेश के आत्रेयपुरम गांव, यहाँ पर आम के बाग हैं। यहाँ मामिड़ी तांड्रा आम पापड़ बनाया जाता है जो बहुत ही प्रसिद्ध है, बहुत ही प्रसिद्ध है यहाँ के बारे में, आंध्र प्रदेश के बारे में। आंध्र प्रदेश की राजधानी क्या है आप सभी लोग कमेंट करके बताइएगा। आंध्र प्रदेश किन किन राज्यों को स्पर्श करता है वो कमेंट करके जरूर बताइएगा। अब यहाँ से हम लोग गोलकुंडा की तरफ बढ़ते हैं। गोलकुंडा हैदराबाद में है, जो 1518 से सोलह सौ सतासी तक कुतुब शाही सुल्तान ने राज की। औरंगजेब की फौज यहाँ पर फौज जो थी हमला करने आई थी। सुल्तान अबुल हसन गाना बजाना और कुचिपुड़ी नृत्य का शौकीन था। आंध्र प्रदेश की प्रमुख नृत्य है कुचिपुड़ी। यह नृत्य देवताओं को समर्पित है। पोचमपल्ली कलमकारी साड़ियाँ इस तरह की हैं, प्रसिद्ध है यहाँ की, जैसे कुल्लू शाल असम की, मधुबनी पेंटिंग बिहार की, कश्मीरी कढ़ाई, ये सब चीज़ें नामों से प्रसिद्ध है, आपने देखा होगा। नल्लामड़ा आंध्र प्रदेश में भी है। तो आप यहाँ से स्क्रीनशॉट चाहे तो कर लीजिए, बाकी आपकी इच्छा। स्क्रीनशॉट तो जरूर कर लीजिएगा ताकि आपको अन्य तथ्यों की जरूरत फिर से ना पड़े। आराम से करिएगा और अपने सभी साथियों को शेयर करिएगा। प्रतिदिन रात साढ़े नौ बजे जीएस की महागाथा सीरीज में आपको प्रतिदिन ही मिलेगी। रात साढ़े नौ बजे देखना ना भूलिएगा। E-Learning With Durgesh की विशेष प्रस्तुति evs ncert पैटर्न पे। अगर आपको सिलेक्शन लेना तो सीधा सीधा एनसीईआरटी से पूछा जाता है और पूरा एनसीईआरटी का निचोड़ आपको E-Learning With Durgesh पर मिलेगा। अगर आपने अभी तक क्लास नहीं ज्वाइन किया तो E-Learning With Durgesh पर ऑनलाइन क्लास भी ज्वाइन कर सकते हैं। अब जम्मू कश्मीर की बात करते हैं। अगर हम जम्मू कश्मीर की बात करें एक बात और याद रखिएगा, इसकी जो पीडीएफ है और पेज है वो हमारे पेज पे E-Learning With Durgesh और mohit tezzas सर के, क्योंकि उन्होंने जन्मदिवस पर आप लोग को उपलब्ध कराया गया था और खासकर ताकि आप लोगों तक पहुँचे। अगर जम्मू कश्मीर की बात करें, जम्मू कश्मीर शहर में पक्के सीमेंट से बने मकान हैं। कश्मीर के हर गली में एक बकरी खुली है, बेकरी खुली है। कश्मीर के लोग अपनी रोटी घरों से नहीं बनाते, यहाँ बेकरी से ही खरीदते हैं। श्रीनगर के जो घर हैं कोई इस प्रकार हैं, जैसे हाउस बोट, इसमें बाहरी टूरिस्ट हैं रहते हैं। इनकी लंबाई 80 फीट है और ये 8 से 9 फीट होती है। इनकी छत पर लकड़ी की सुंदर नक्काशी होती है। इनमें खास डिजाइन को खत्म खत्म बंद है जो जिक्सा पजल जैसा दिखता है। जिक्सा पजल मैंने पढ़ा है आपको, एनसीईआरटी पैटर्न में है। यहाँ पुराने घरों की बाहर उभरी हुई खिड़कियाँ लगी होती हैं। बहुत ही मनमोहक दृश्य, कभी मौका मिले जरूर जाइएगा। ये बोट की तरह दिखते हैं डोंगे, श्रीनगर के डच झील में झेलम नदी में तैरते हैं। इन डोंगों में परिवार रहते हैं। कश्मीर के गांव में पत्थरों काट कर एक के ऊपर एक रखकर घर बनाए जाते हैं, मैंने आपको ऊपर बताया था। मिट्टी की पुताई, लकड़ी का इस्तेमाल किया जाता है। इन घरों में छतें ढलवा होती हैं ताकि जैसे बर्फ़ गिरे, जैसे छत कैसे होती है ऐसे ढलवा होती है। एक बर्फ़ गिरने के बाद सीधा नीचे चला, ऊपर रुके ना, ठीक है, छत ढलवा होती है। जम्मू कश्मीर में चाय कहवा, चाय को कहवा कहते हैं। इसमें इलायची और बादाम इत्यादि डाले जाते हैं, इलायची बादाम डाले जाते हैं। बहुत अच्छी चाय होती है। अभी तो हमने कभी पिया नहीं, केवल पढ़ा है। मौका मिलेगा तो हम लोग पढ़ेंगे जरूर। आप लोग कमेंट करते रहिए क्लास कैसी लग रही है आपको, क्या ये एनसीईआरटी फैक्ट पूरा है कि नहीं। अगर है तो भैया कमेंट करके ज़रूर बताइए। सभी लोग, सभी लोग जो लोग भी लाइव देख रहे हैं, सभी लोग। आइए मनाली के बारे में देख लेते हैं। मनाली एक पहाड़ी इलाका है, पत्थर या लकड़ी से बने होते हैं। यहाँ पर बहुत बारिश होती है, बर्फ पड़ती है। यहाँ के लड़के जो हैं, बच्चे जो हैं, वो पत्थरों पर चढ़कर जाते हैं विद्यालय पढ़ने के लिए। एक छोटी सी बात हम आपको फिर से बताना चाहेंगे कि अगर आपने हमें टेलीग्राम पे हमसे नहीं जुड़े हैं तो किसी वीडियो लिंक, पीडीएफ, किसी क्लास के लिए आप सबसे पहले टेलीग्राम पे जुड़िएगा। टेलीग्राम पे durgeshsir सर्च करके आप E-Learning With Durgesh से जरूर जुड़िएगा। जैसे E-Learning With Durgesh सर्च करेंगे आपको आ जाएगा 6306344367 पर व्हाट्सएप करके ऑनलाइन क्लास, वीडियो लेक्चर पर जुड़ सकते हैं। और ये नोट्स मोहित सर का है और मोहित सर से भी आप फेसबुक पेज पे जुड़ सकते हैं, ठीक है। वहाँ पे भी आपको नोट्स मिलती रहेगी। मिजोरम में मिजो भाषा बोली जाती है। मिजोरम में बांस से बने कप मिलते हैं। मौका मिले जरूर जाइएगा। मिजोरम में खेती लॉटरी निकाली जाती है। जमीन को साझा मानकर लोगों को बारी बारी जमीन पर खेती करने का मौका दिया जाता है। एक टिन जमीन दी जाती है। इसका मतलब ये होता है कि पहले तो पंचायत होती है, पंचायत उन्हें एक टीन भूमि बीज देती है। वह बीज जितने भूमि तक बोया जाएगा वह भूमि उनकी होगी, तो उसे एक टीन बीज एक टीन जमीन के नाम से जानी जाती है। ठीक है, आप चाहे तो इसकी स्क्रीनशॉट क्लिक कर लें, क्योंकि भैया अगर सिलेक्शन लेना है तो E-Learning With Durgesh आपको जुड़े रहना होगा, क्योंकि हमारा एकमात्र उद्देश्य है आपको सिलेक्शन दिलाना। मिजोरम की राजधानी क्या होगी कमेंट करके बताइएगा आप लोग, सभी लोग जो लोग भी लाइव देख रहे हैं फटाफट कमेंट करके जवाब देंगे। अब हम आते हैं यहाँ पे, एक मिनट रुकिएगा, थोड़ा सा ऊपर चलते हैं, एक मिनट आप लोग रुके रहिएगा, कोई भी चीज़ छोड़ना नहीं है। यहाँ पे झूम कृषि है। ये झूम कृषि क्या होती है? एक प्रकार फसल काटने के बाद जमीन में कुछ साल तक खाली छोड़ देते हैं, उसमें खेती नहीं करते हैं, फिर उस जगह पर बांस या जंगल उग जाते हैं। ये लोग उन्हें उखाड़ते नहीं बल्कि उन्हें गिराकर जला देते हैं और यह राख खाद का काम करती है। ये राख जो है इसका काम करती है, खाद का काम करती है। फसल पकने के बाद यहाँ त्यौहार मनाया जाता है। अच्छा, ये तो हो गया आपका झूम खेती और एक जगह दूसरी जगह होती है। अब आते हैं चिराव नाच, बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछा जा चुका है। चिराव नाच के बारे में आप लोग को जानते रहना चाहिए। ये फसल पकने के बाद यहाँ एक त्यौहार मनाया जाता है, सभी एक साथ चिराव नृत्य करते हैं। इस नृत्य पे जमीन में बांस की डंडी लेकर दो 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 लोगों की जोड़ी आमने सामने बैठती है और ढोल के तान डंडिया जमीन पर पीटते हैं। यहाँ की मुख्य फसल चावल है। मिजोरम में तीन चौथाई लोग जंगल से जुड़े। कितने चौथाई लोग? तीन चौथाई लोग जंगल से जुड़े हुए हैं। अगर हम केरल की बात करें तो मल्लापुरम गांव केरल में है। मल्लापुरम गांव जो है वो केरल में है। केरल एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए फेरी नाव का इस्तेमाल करते हैं। बल्लम लकड़ी से बनी छोटी नाव होती है जो कोझिकोड केरल में है। और बच्चे यहाँ पे विद्यालय जाने के लिए इसी बल्लम के लकड़ी वाली जो नाव होती है इसी बैठकर यात्रा करते हैं। ठीक है, तो मुझे लगता है कि यहाँ से आपके जो यहाँ से महत्वपूर्ण टॉपिक थे वो आपके यहाँ से क्लियर हो चुके हैं। फिर भी अगर आपके मन में कोई प्रश्न हो तो आप बेझिझक पूछ सकते हैं। यहाँ से देखिए अबू धाबी देश के बारे में बात की गई है। आ, गाजी खान नामक स्थान जो पाकिस्तान में है, केरल के राज्यों को स्पर्श करता बताइएगा। अबू धाबी रेगिस्तानी इलाका है, यहाँ पे स्थानीय भाषा अरबी है। यहाँ की बारिश नहीं होती, नदियाँ तालाब, इसलिए यहाँ पानी बहुत ही कम है, कीमती है। पानी जब कम है तो कीमती है, बारिश नहीं होगी तो। ज़मीन तेल बहुत पाया जाता है। यहाँ सिर्फ खजूर के पेड़ मिलते हैं, बहुत ज़्यादा खजूर के। और यहाँ की जो मुद्रा है उसे दिरहम कहते हैं। क्या कहते हैं? दिरहम कहते हैं। अभी हाल ही में परिवर्तन होने की बात चली थी लेकिन अभी तो नहीं हुई है। तो ये बहुत सारे ऐसे इंपॉर्टेंट प्रश्न थे जो आपको सीटीटी की परीक्षा में हूबहू पूछे जाते हैं। तो आप बताइएगा यहाँ तक ये क्लास आपको कैसी लगी, कोई डाउट, कोई समस्या, कैसा लगा क्लास आपको, फटाफट कमेंट करके बताइएगा।
फटाफट बताइए क्लास आज की कैसी लग रही है। अब आगे हम लोग पढ़ने जा रहे हैं राजस्थान। राजस्थान के बारे में भी आपको तैयार करना है और पूरी अच्छी तरीके से पढ़ना है राजस्थान को भी। राजस्थान में बारिश बहुत कम होती है। यहाँ के लोग मिट्टी के घरों में रहते हैं। इनकी दीवारें काफ़ी मोटी होती हैं, छतें कटीली झाड़ियों से बनी होती हैं। राजस्थान के जैसलमेर में 650 वर्ष पुराना गढ़ है। इसका अर्थ होता है तालाब। इस तालाब में राजा घड़सी ने बनाया था। यहाँ पानी के स्रोत हैं, बावड़ी, तालाब, नौला धारा। बावड़ी को सीढ़ीदार कुआं भी कहते हैं। उन्नीस सौ छियासी में जोधपुर के पास आसपास सूखा पड़ा था, तो इन्हीं बावड़ियों का प्रयोग में लाया गया था। राजस्थान में टाका बनाकर बारिश के पानी को इकट्ठा किया जाता है। टाका क्या होता है पता है? जैसे आंगन में बड़ा सा गड्ढा खोद के उसे प्लास्टर करके तैयार कर दिया जाता है ताकि बारिश का पानी आ रहा है इसको ढक दिया जाता है। जरूरत पड़ने पर इसे पीने के लिए, सिंचाई के लिए अन्य रूपों में इस्तेमाल करते हैं, उसे टाका कहते हैं। पुराने तालाबों की मरम्मत, नए तालाबों का निर्माण करना तरुत भारत संघ ने किया था। बज्जू गांव राजस्थान में है। राजस्थान किन राज्यों को स्पर्श करता है ये भी बताइएगा। राजस्थान की राजधानी क्या है ये भी आप कमेंट करके जरूर बताइएगा। बच्चों से राजस्थान को मैप में खोजने के लिए जितने राज्यों को हम लोगों ने पढ़ा उनकी राजधानी क्या है, उन्हें नक्शे में खोजने के लिए बच्चों को इस बात के लिए आपको प्रेरित करते रहना है ताकि बच्चों से मानचित्र में खोजते रहें। हरियाणा की बात करते हैं। हरियाणा में एक सोहना गांव है, जहाँ मिट्टी के घर है, गोबर से लिपाई की जाती है क्योंकि लिपाई से मिट्टी के कीड़ा नहीं लगता। देखिए गोबर जो लिपाई की जाती है उसका उद्देश्य होता है मिट्टी में कीड़ा नहीं लगता, ये बात याद रखिएगा, कीड़ा से बचाने के लिए, कीड़ों से। इसके लकड़ी के कट्टों से बनी होती है, इनके ऊपर नीम की कड़ की लकड़ियाँ बिछा दी जाती हैं, लकड़ी को कीड़ा ना लगे। सोहन से नई दिल्ली जाने के लिए गुरुग्राम पड़ता है। गुरुग्राम का पुराना नाम क्या था कमेंट करके सभी लोग बताइएगा। गुरुग्राम का पुराना नाम क्या था फटाफट सभी लोग कमेंट करिए, जवाब दे। हरियाणा की राजधानी क्या है, नक्शे में बताइए हरियाणा क्या है, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना हरियाणा से क्यों लागू की गई थी और क्या खासियत है, इन विषय में बच्चों से बात करें और वहाँ पे जो लैंगिक विभेद है उससे बच्चों को दूर कराने का पूरा पूरा हमें और आपको प्रयास करना चाहिए। ये वीडियो कैसे लग रहा है, आप शेयर नहीं कर रहे हैं, पहले तो काम आप शेयर करिए। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो पहला काम शेयर करिएगा, विद्या माई का समय आप लोग के ऊपर। अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही हो तो शेयर जरूर करिएगा, जितना आपके पास ग्रुप है सभी पे, <laughs> विद्या माई कसम है, बता दे रहे हैं आप लोग को, सभी को शेयर करिएगा जितना ज़्यादा ज़्यादा हो सके, जितना ज़्यादा ज़्यादा हो सके। ठीक है, आगे बढ़ते हैं हम लोग। हरियाणा के बाद आपका जो है वो कर्नाटक है। कर्नाटक में क्या है, बेलविका गांव है, यहाँ प्याज की फसल उगाई जाती है। किसकी फसल? प्याज की फसल।
प्याज की फसल उगाई जाती है। खूंटी की मदद से खेत की मिट्टी को नरम, खूंटी क्या होती है देखिए इस तरह से हल की तरह, इसे कटारे की तरह होता है, इसको पीट पीट कर क्या करते हैं, आ, मिट्टी को नरम करते हैं। कुरिगे बीजों को बोने वाला, जैसे ऐसे चलता रहता है, इसे बीज डालते रहते हैं, आगे बढ़ता रहता है तो बीज पड़ता है, उसे क्या कहते हैं, कुरिगो, बीज बोने वाला होता है। प्याज बोने में बाद बीस दिन पौधा निकल आता है। इलिगे, इलिगे होता है जैसे वो इस तरह से इलिगे होता है, सॉरी मैं बना रहा हूँ, मुझे थोड़ा चित्र बनाना नहीं अच्छे से आता है, इसलिए मोहित सर इसमें एक्सपर्ट हैं। देखिए यहाँ पे एक जैसे हंसी की तरह होता है, इस पर प्याज को रख के काटा जाता है, इसे इलगे कहते हैं। क्या कहते हैं, इलगे। और आपको आप क्या इसे क्या कहते हैं बताइएगा, कहीं पाशुल कहते हैं, कहीं देख लो मछली काटने वाले इसको ऐसे रखते हैं, प्याज काटने वाले या या सब्जी दुकान वाला रखता है कटहल वटहल काटने के लिए, कोहड़ा कद्दू काटने के लिए, तो उसे क्या कहते हैं आप, क्या वो कमेंट करके बताइएगा। कर्नाटक में एक होलगुंडी गाँव है, यहाँ पंचायत में बड़ों के साथ बच्चे भी, इन बच्चों की पंचायत को भीमाशन कहते हैं। इसके बारे में आप कमेंट करके जरूर बताइएगा। गुजरात, इसकी राजधानी क्या है, कर्नाटक राजधानी क्या है, इन किन राज्यों को स्पर्श करती है, आप जरूर पूछेगा। मानचित्र बच्चों से कहिएगा खोजने के लिए। बानगांव गुजरात में, यहाँ सर्दियों में खेल की ताज़ी सब्जियों को मसाले के साथ साथ एक मटके में भरते हैं और सिलबंद करके कोयले के अंगारों में मटके को उल्टा रखकर पकाते हैं। इन पकी सब्जियों को उधायु कहते हैं, जिनका गुजराती भाषा में उल्टा अर्थ होता है। बहुत ही अच्छा होता है, मैंने भी खाया है, आप भी खाइएगा। गुजरात से अहमदाबाद की जो दूरी है वह अठारह किलोमीटर। अंडालज बावड़ी स्थित है। इस सब के बारे में एक बार आप अच्छे तरीके से पढ़ लीजिएगा। एनसीईआरटी की नोट्स पूरा पूरा है। क्लास खत्म होने के बाद आपकी पीडीएफ आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगी, जहाँ पे durgeshsir बिना स्पेस के सर्च करेंगे, E-Learning With Durgesh पर आपको उपलब्ध हो जाएगी। उड़ीसा में बात करें, उड़ीसा में कालाहांडी जगह है, यहाँ भुखमरी की समस्या सरकारी आंकड़ों के अनुसार उन्नीस सौ सत्तानवे से 2005 तक लगभग डेढ़ लाख किसान आत्महत्या कर चुके हैं। कालाहांडी जिले में सर्वाधिक चावल पैदा किया जाता है। मुकद्दम कर्ज वसूलने को कहते हैं मुकद्दम। इस प्रकार हमने भारत के जो राज्य थे जो एनसीईआरटी में दिया गया था वो हमने अलग से पढ़ा दिया। इसके अलावा भी बहुत सारे फैक्ट्स थे जो हमने E-Learning With Durgesh से पहले पढ़ा दिया और ऑनलाइन नोट्स में था। ये शॉर्ट में मोहित सर ने आपके लिए बढ़िया विधिवत मसाला तैयार किया था। आपको ये नोट्स कैसा लगा कमेंट करके बताइएगा, ये क्लास कैसी लगी, अगर आपको अच्छी लगी तो वीडियो को शेयर करना ना भूलिएगा, अपने दोस्तों तक जरूर पहुंचाइएगा। और ये सीटेट के लिए रामबाण है। प्रतिदिन रात साढ़े नौ बजे, प्रतिदिन रात साढ़े नौ बजे आप लाइव आ जाया करिए। साढ़े छः बजे से क्लासेस स्टार्ट हो जाती हैं रात को, साढ़े छः से फिर साढ़े सात बजे से फिर साढ़े आठ बजे, फिर साढ़े नौ बजे, ग्यारह बजे, क्रमशः आपको ऐसे क्लासेज मिलती रहती हैं। उम्मीद करता हूँ कि क्लासेज आपको काफ़ी बेहतर और अच्छी भी लगी होंगी। तो अगर आप चाहते हैं इस तरह की क्लासेज आपको रेगुलरली परमानेंट मिलती रहे, E-Learning With Durgesh पे जरूर से जुड़े रहिएगा। और साथ ही साथ इसकी पीडीएफ आपको कहाँ पे मिलेगी, आप सर्च करिएगा durgeshsir बिना स्पेस के। जैसे ही आप durgeshsir सर्च करेंगे आपके पास E-Learning With Durgesh आएगा, वो सब ज्वाइन कर लीजिए, स्पेस मत दीजिएगा। और दूसरी चीज़, अगर आप फेसबुक यूजर हैं तो E-Learning With Durgesh Mohit sir पे पे भी आपके फेसबुक पेज पे है, वहाँ पे भी आप इसे पा सकते हैं, माने कहीं भी आप। तो सबसे पहले आप सभी का धन्यवाद, मोहित सर का धन्यवाद। और ईश्वर करे आप लोग जल्दी से जल्दी से आगे बढ़ें। और घर बैठे अगर आप ऑनलाइन नोट्स चाहते हैं हार्ड कॉपी, तो 6306344367 पर व्हाट्सएप करके ऑनलाइन क्लास संबंधित सभी जानकारी ले सकते हैं। तब से मैं छोटा सा एक प्रश्न आपसे पूछूंगा, मैं उम्मीद करता हूं कि आप सभी लोग जवाब देंगे। आपसे एक छोटा सा प्रश्न है कि एनसीईआरटी का फुल फॉर्म क्या है? एनसीईआरटी का फुल फॉर्म, क्योंकि NCERT EVS के लिए मैं पढ़ा रहा हूं और मैं आपसे एनसीईआरटी का फुल फॉर्म ना पूछूं तो आप लोग फटाफट कमेंट करके बताइएगा कि एनसीईआरटी का फुल फॉर्म क्या है। जी अगर आपने नहीं सुना है तो मैं फिर से बताता हूं, NCERT, NCERT का फुल फॉर्म क्या है? फटाफट सभी लोग कमेंट करके बताइएगा, वीडियो को शेयर करिएगा, विद्या का समय आप लोग को, हाँ हाँ इसे मजाक मना लीजिए, सभी को शेयर करिए, सभी को जितना ज़्यादा ज़्यादा होगा शेयर करिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद। इसके बाद हम लोग और आगे आएंगे प्रतिदिन रात साढ़े नौ बजे जीएस में, और पर्यावरण की सीरीज प्रतिदिन रात साढ़े नौ बजे इसी तरह क्रम से लगातार चलती रहेगी पूरे अनंत काल तक। मैं चाहूंगा कि आप इस वीडियो में जुड़े रहें, अपने साथियों को शेयर करते रहें, पहुंचाते रहें। बहुत बहुत धन्यवाद आप साथियों का, बेस्ट ऑफ लक, जय हिंद, जय भारत। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी साथियों का, बेस्ट ऑफ लक। वीडियो को शेयर करना ना भूलिएगा।